एवरीवन, स्वागत है आपका आप इसके channel में। फ्रेंड, हम आज इन्वायरमेंट का पार्ट टू वीडियो अपलोड करने वाले हैं। इस पार्ट टू वीडियो में हम इन्वायरमेंट के अदर टॉपिक्स को कवर करेंगे और साथ ही साथ फ्रेंड एक बात और कि हम यहाँ पास जो है तो current affairs के हमने इकोनॉमिक्स का भी पार्ट वन अपलोड कर दिया है, उसको भी आप लोग देख लें। साथ ही साथ करंट के हमने और भी वीडियोस अपलोड अपलोड कर दिए हैं, उसे आप लोग देख लें, निश्चित तौर पर वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्टिव होगा। आज हमारे इसमें टॉपिक हम कवर करने का प्रयास करेंगे और इसके जो भी टॉपिक होंगे हम इन्वायरमेंट के आपको एक मतलब कि तीन से चार वीडियो में पूरा इन्वायरमेंट के जो भी इंपॉर्टेंट सेगमेंट होंगे पूरा हम कवर कर लेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है यूएन के द्वारा पब्लिश की गई वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रॉस्पेक्टस रिपोर्ट 2019। ठीक है, तो इस रिपोर्ट के बारे में हम लोग थोड़ा सा देखेंगे। ये हालांकि आपके प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको थोड़ा सा इसके बारे में इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। ठीक है, तो इसके बारे में हम कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट फैक्ट देखते हैं कि पहली बात तो यहाँ पर स्पेशली मतलब कि देखा गया है कि इस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि जो बहुत से सीट्स एस I D S, इसके बारे में आप लोगों ने सुना होगा। क्या है एस I D S? यानी कि स्मॉल आइलैंड डेवलपमेंट स्टेट्स। ठीक है, स्मॉल आइलैंड डेवलपमेंट स्टेट, तो इनकी जो संख्या है, ये छोटे छोटे द्वीप हैं। ठीक है, तो छोटे छोटे द्वीप का एक ग्रुप है। तो ये ग्रुप क्या होगा, यहाँ पास की जो जनसंख्या है तो ये क्लाइमेट चेंज के कारण बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रही है। और ये इस रिपोर्ट ने ये संभावना व्यक्त की है कि ये जो सिट्स जो पूरा ग्रुप है तो इनके ये जो देश हैं तो इनकी जिस प्रकार से जनसंख्या बढ़ रही है और जो क्लाइमेट चेंज के क्लाइमेट चेंज की स्थिति है, क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है, उसके कारण ये S D G two thousand thirty के गोल को अचीव करने में मतलब ज़्यादा सफल नहीं हो पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, उसके लिए एक संदेह व्यक्त किया गया है। ठीक है, तो ये तो इसका स्पेशल पॉइंट हुआ। अब थोड़ा सा हम एस I D S के बारे में थोड़ा सा देखने का प्रयास करें फ्रेंड। तो एस I D S क्या है, तो यानी कि स्मॉल आइलैंड्स डेवलपमेंट स्टेट्स। तो इसमें से क्या हुआ था कि ये जो सीट्स है ये 1992 में, कब 1992 में संयुक्त राष्ट्र के पर्यावरण और विकास कॉन्फ्रेंस में क्या किया गया था कि इसको एक अलग समूह के रूप में विकसित देशों ने पहचान दी थी। ठीक है, तो ये तो इसका है कि 1992 में इसको यूएन के पर्यावरण विकास कॉन्फ्रेंस में इसको जो है तो अलग अपनी आइडेंटिटी दी गई थी अनडेवलप्ड कंट्री के द्वारा। इसमें हम इसके उदाहरण के तौर पे, एग्जांपल के तौर पे देख सकते हैं कुछ ऐसे कि छोटे छोटे द्वीप जैसे कि कोमोरस हो गया, गिनी विसाउ हो गया, साओ टोम हो गया, सोलोमन हो गया, हाँ, एटसेट्रा एटसेट्रा इसके वो हैं। तो इसमें से देखा गया कि जैसे 1994, इसके बारे में इसका एक और फैक्टर आप लोग याद रखिएगा कि 1994 में बारबाडोस के कार्यक्रम में सिट्स सिट्स जो है उसको एस डी जी है तो असिस्ट किया गया था, यानी कि उसे सहायता देने के लिए मतलब कि ऐसा वो किया गया था। कब? 1994 में, कौन सी? बारबाडोस के कार्यक्रम में इसको एस डी जी से संबंधित जो है तो असिस्ट किया गया था। और इसीलिए इसके बारे में आप संभावना यूएन प्रोस्पेक्टस रिपोर्ट ने व्यक्त किया कि ये S D G two thousand thirty के जो गोल हैं उनको अचीव करने में थोड़ा सा उसमें वो संदेह व्यक्त किया गया है। तो ये तो है आपके global world population prospectus report के बारे में। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो आपका नेक्स्ट टॉपिक है सोलेनम प्लास्टिसेक्सम, ये हाल ही में समाचार में काफ़ी ज़्यादा चर्चित रहा है, तो इसके बारे में जानने का हम प्रयास करते हैं कि है क्या ये। तो पहली बात तो आप लोग ये जानें, यहाँ पास आप लोग इमेज देख सकते हैं। तो यहाँ पास जैसे देखें कि सोलेनम प्लास्टिसेक्सम जो है तो ये जो है तो नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में, नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में अमेरिका प्लस ऑस्ट्रेलिया के वैज्ञानिकों ने इसे जो है तो खोजा है, ठीक है। यूएस प्लस ऑस्ट्रेलिया के वैज्ञानिकों ने इसे खोजा है, कहाँ? नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में। अब यदि इसके बारे में हम थोड़ा सा देखें कि आखिर है क्या, तो इसके बारे में आप लोग ये जानें कि जो सोलेनम प्लास्टिसेक्सम है ये है एक प्रकार से बुश टमाटर की एक प्रजाति है, ठीक है। तो ये जो प्रजाति है इसमें इसकी खास बात ये है कि ये जो है तो एक प्रकार से बाइसेक्सुअल गुण को प्रदर्शित करता है, यानी कि male plus male plus female की जो एक्टिविटीज़ हैं या कि उसके जो गुण है वो ये प्रदर्शित करता है, यानी कि उभयलिंगी गुण प्रदर्शित करता है। ये कोई पहली बार तो नहीं है, ठीक है। हालांकि बाइसेक्सुअल की जो गुण है तो लगभग लगभग 85% ऐसे स्पेसीज हैं जो प्रदर्शित करते हैं, लेकिन स्पेशल बात यहाँ पर यह है कि जो 85 ये परसेंट प्रदर्शित करते हैं तो वो क्या होता है कि उन बाइसेक्सुअल्स में भी एक ही लिंग को ज़्यादा प्रदर्शित करते हैं, उसके गुण को ज़्यादा प्रदर्शित करते हैं। लेकिन इसकी क्वालिटी ये है कि जो सोलेनम प्लास्टिसेक्सम टमाटर की जो प्रजाति है तो इसमें ऐसी खासियत है कि पहली ऐसी प्रजाति ये है जो कि अपने सेक्स ऑर्गन को ही बदलता रहता है, यानी कि एक जेंडर फ्लूइड के तौर पर चेंजेस लाता रहता है। ये इसकी खासियत है। ये 85 तो है, इनमें अनस्टेबिलिटी नहीं होती है, फिक्स हो जाते हैं, लेकिन ये जो है इसमें अनस्टेबिलिटी यानी दोनों कंटिन्यू मतलब कि अपने दोनों ही गुण को, मेरा फीमेल के गुण को बाइसेक्सुअल उस पर प्रदर्शित करता रहता है सोलेनम प्लास्टिसेक्सम। तो ये सीधे सीधे यूपीएससी प्रीलिम्स क्वेश्चन पूछ सकता है कि हाल ही में चर्चित रहा सोलेनम प्लास्टिसेक्सम क्या है, तो इसमें से ऑप्शन दे सकता है कि ये क्या क्या कि एक प्रजाति है या कोई ग्रह है या कुछ भी है, तो इसे समझे तो ये आप लोगों के माइंड में रहेगा, तो आप लोग इस क्वेश्चन को इजीली टैकल कर सकते हो, ठीक है। तो हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो नेक्स्ट टॉपिक है, ये काफ़ी चर्चित रहा है, आरोग्य पाचा मिरेकल प्लांट से रिलेटेड है। ये आप लोग देख सकते हैं कि आरोग्य पाचा मिरेकल प्लांट क्या है, ये ये भी यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आरोग्य पाचा मिरेकल प्लांट यानी चमत्कारी प्लांट क्या है भाई, चमत्कारी प्लांट, तो इसके बारे में देखें तो पहली बात तो आप लोग ये याद रखिए कि ये चर्चित क्यों रहा है, ये चर्चित रहा है केरल के वैज्ञानिकों ने क्या किया कि इसके जो जीन है उसको डिकोड किया है, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा और भी हम जानने का प्रयास करें तो ये जो ये जो आरोग्य पाचा मिरेकल प्लांट है ये अगस्त्या हिल का एक इंडेमिक प्लांट है। याद रखिएगा कि अगस्त्या हिल्स का ये इंडेमिक यानी वहीं का पाया जाने वाला ये प्लांट है, अगस्त्या हिल का इंडेमिक प्लांट है। अब यानी कि स्थानिक वो है, ये एक प्रकार से कह सकते बहु बहु औषधिक गुण इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। और इसके बारे में और थोड़ा सा जाने के अगस्त्या हिल्स का जो साउदर्न वेस्टर्न घाट है ना उसमें ये मिलता है, ठीक है, दक्षिण पश्चिमी घाट में ये मिलता है। और इसके बारे में थोड़ा सा एक विशेषता इसकी और है कि इसके जो गुण है, यहाँ पर कनी ट्राइबल एक रहती है, तो जो कनी ट्राइबल है, कौन सी कनी ट्राइबल यानी कनी जनजाति जो है, तो ये अपनी थकान को मिटाने के लिए एक ट्रेडिशनल तौर पे इस ये जो आरोग्य पाचा है इस मिरेकल प्लांट का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो जैसे यदि कनी कनी ट्राइबल के बारे में जाने तो ये एक घुमंतु प्रजाति होती है जो कि अगस्त्या हिल्स में पाई जाती हैं, ठीक है, वहीं के निवासी हैं ये। तो इनकी संख्या भी मतलब काफ़ी ज़्यादा कम हुई ट्राइबल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग यहाँ देख सकते हैं कि जो ये कनी ट्राइबल्स है ये अगस्त्या हिल्स, अगस्त्या मलाई हिल्स में पाई जाती इनके निवासी हैं और इनकी भी जो है तो लगभग ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के पास आसपास जो है आबादी है, ठीक है। तो ये जो है तो एक प्रकार से ट्रेडिशनल उस पर इसका प्रयोग करती हैं, यानी कि एक बहुत औषधिक गुण है ये आरोग्य पाचे या मिरेकल प्लांट। तो ये आप लोगों के लिए इतना इसके लोकेशन आप लोग याद रखिएगा स्पेशली, और ये कनी ट्राइबल के बारे में थोड़ा सा आप लोग इन्फॉर्मेशन रखिएगा, ये इसके लिए इनफ होगा। क्वेश्चन बनेगा तो आप लोग इजीली टैकल कर सकते हो, ठीक है। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो नेक्स्ट टॉपिक है आइलैंड ऑफ ट्रैश। ये क्या है आइलैंड ऑफ ट्रैश, यानी कि आइलैंड ऑफ ट्रैश जो है तो काफ़ी न्यूज़ में चर्चित रहा है, तो इसके बारे में आप लोग जाने क्या है आइलैंड ऑफ ट्रैश। कुछ नहीं, यहाँ आप लोग देख रहे होंगे कि आइलैंड ऑफ ट्रैश जो है एक प्रकार से कचरा, जो समुद्री कचरा जो होते हैं, ठीक है, तो उन्हीं का एक वो है। जैसे कि देखिए कि जो अपना उत्तरी प्रशांत महासागर है, ठीक है, तो उत्तरी प्रशांत महासागर का जो कैलिफोर्निया और हवाई द्वीप है जो उनके बीच में, ठीक है, कैलिफोर्निया और हवाई द्वीप के बीच में ये जो है तो काफ़ी ज़्यादा कचरा जो है तो संकेंद्रित हो जाता है, ठीक है, समुद्री कचरा। तो यहाँ पे क्या होता है ना कि जैसे यहाँ पास उत्तरी प्रशांत महासागर और कैलिफोर्निया का जो हवाई द्वीप है इनके बीच में जो है तो समुद्र में बहुत सा प्लास्टिक कचरा इकट्ठा हुआ है, हो गया है, ठीक है। इसे ही ओशियन क्लीनअप प्रोजेक्ट के तहत एक ओशियन क्लीनअप प्रोजेक्ट चलाया गया है, ठीक है, ओशियन क्लीनअप प्रोजेक्ट। तो इसी ओशियन क्लीनअप प्रोजेक्ट के तहत 2019 में लगभग लगभग 2000 फुट लंबा एक डिवाइस डेवलप किया गया था, ठीक है। 2000 फीट एक खूब सारा, खूब बड़ा सा लंबा सा एक डिवाइस बनाया गया था इस कचरे को साफ करने के लिए, ठीक है। तो इसकी आपको लंबाई मतलब मतलब ये आपको आइडिया होना चाहिए कि प्लास्टिक कचरा जो है समुद्र से हटाने के लिए ये एक डिवाइस है आइलैंड ऑफ ट्रैश, इसको 2000 फीट लंबा है, इसे डेवलप किया गया था इस कचरे को साफ करने के लिए। तो यदि हम देखें थोड़ा सा कि जो आइलैंड ऑफ ट्रैश है तो आखिर ये कचरा कैसे वो हो जाता है, तो यदि इसके बारे में देखें तो जो समुद्री धाराएं होती हैं ना, तो ये जो है तो समुद्री धाराएं जैसे कि अपना राउंड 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 वो घूमती हैं, तो उससे जैसे कि ये लगभग लगभग जो कचरा संकेंद्रित होता है तो लगभग लगभग समुद्रों में पांच क्षेत्र ऐसे हैं जिनकी पहचान की गई है जो कि एक प्रकार से चक्राकार रूप में जो है तो एक या गैस बनाते हैं, ठीक है, जिससे कि एक प्रकार से जो प्लास्टिक का कचरा होता है वहाँ पास एक प्रकार संकेंद्रित होता चला जाता है, ठीक है। तो यही पांच क्षेत्र हैं, तो इन पांच क्षेत्रों के बारे में जैसे कि देख सकते हैं कि कौन कौन से पांच क्षेत्र हो सकते हैं जहाँ पर इसी प्रकार के कचरे इकट्ठे हुए हैं, जैसे कि अपना एक नॉर्थ पैसिफिक ओशन मान सकते हैं, उत्तरी प्रशांत महासागर कह सकते हैं, ठीक है, दक्षिण प्रशांत महासागर है, उत्तर अटलांटिक और दक्षिण अटलांटिक, साथ ही साथ हिंद महासागर में भी ये इस प्रकार के कचरे जो है तो इकट्ठे कचरे प्लास्टिक के इकट्ठे हुए हैं। तो ये आपका आइलैंड ऑफ ट्रैश है, जिसकी एक प्रकार से एक डिवाइस है जो कि इन्हीं समुद्री कचरों को साफ करने के लिए वो किया गया है, ठीक है। और हम अब देखते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक के बारे में देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक अपना बांदीपुर टाइगर रिजर्व, ठीक है। तो हाल ही में ये बांदीपुर टाइगर रिजर्व काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यूपीएससी तो मोस्टली उसके वो रहते हैं, ट्रेंड ही रहा है कि वो जो तो नेशनल पार्क है इससे रिलेटेड कुछ ना कुछ हर साल पूछता ही रहता है प्रीलिम्स में। तो इसके बारे में ये देखें कि बांदीपुर का जो टाइगर रिजर्व है, पहले तो इसकी लोकेशन आप जाने तो इसकी लोकेशन जो है तो ये कर्नाटक में है, ठीक है, कर्नाटक में है। ये 2007 में बना था, ठीक है, और ये दक्षिण भारत का सबसे बड़ा प्रोटेक्टेड एरिया है। याद रखिएगा कि साउथ इंडिया का लार्जेस्ट प्रोटेक्टेड एरिया है, ठीक है, बांदीपुर टाइगर रिजर्व।
और साथ ही साथ जो दक्षिण एशिया का लार्जेस्ट हाथी हैबिटेट भी है ये ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है कि दक्षिण एशिया का लार्जेस्ट एलिफेंट हैबिटेट है और दक्षिण भारत का लार्जेस्ट लार्जेस्ट प्रोटेक्टेड एरिया है, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अब यदि बात हम इसमें देखें कि इससे लगते हुए कुछ क्षेत्र भी हैं यहाँ यहीं आसपास इसके, जैसे देख सकते हैं कि कुछ आजकल एक ट्रेंड भी होता है यूपीएससी का, वो कुछ कंटिन्यू दो तीन जो से लगे हुए सटे हुए नेशनल पार्क होते हैं या कोई भी जो इस प्रकार के होते एरिया होता है तो उससे भी क्वेश्चन पूछ दिया करते हैं। तो जो बांदीपुर टाइगर रिजर्व है तो इससे सटे हुए जो क्षेत्र हैं वो हैं, आप लोग याद रखिएगा कि नागरहोल क्षेत्र, नागरहोल नेशनल पार्क, ठीक है, प्लस मुदुमलाई, मुदुमलाई नेशनल पार्क भी यहीं पास है, और प्लस वायनाड, वायनाड अभ्यारण्य भी यहीं पास है, यानी कि तीनों इससे सटे हुए क्षेत्र हैं बांदीपुर टाइगर रिजर्व से, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा हम और जानने का प्रयास करें, इसकी लोकेशन के बारे में विशेष याद रखिएगा। तो इसकी जो लोकेशन है, हमने तो ये बताया कर्नाटक में, लेकिन कर्नाटक में ही ये नीलगिरी जो बायोस्फीयर है उसी का ये पार्ट है, ठीक है। किसका? नीलगिरी बायोस्फीयर का ये पार्ट है बांदीपुर टाइगर रिजर्व। जो मोयर नदी है इसी नीलगिरी नीलगिरी से निकल करके 20 किलोमीटर तक बांदीपुर में ही घूमती है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा कि यहाँ से कौन सी नदी निकलती है, मोयर नदी, ठीक है। और इसकी लोकेशन पे देखें कि कर्नाटक में तो है ही ज़्यादातर, लेकिन कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल की सीमा, केरल में भी इसकी सीमा है बांदीपुर टाइगर रिजर्व की। ये है आपका बांदीपुर टाइगर रिजर्व से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट टॉपिक अपना है, देखते हैं कि जैसे कि जल की समस्या तो बनती रहती है, वैसे भी जल ही जीवन ही है, तो इससे संबंधित गवर्नमेंट का काफ़ी अच्छा गवर्नमेंट ने एक्शन लिया था। तो उसी से संबंधित है कि इसके जैसे जैसे एक जल शक्ति मंत्रालय भी सरकार ने बनाया था, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा जानने का प्रयास करेंगे कि वाटर से रिलेटेड भी क्या क्या है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो भी जाता है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, ठीक है। तो जल शक्ति मंत्रालय के बारे में हम थोड़ा सा जानने का प्रयास करेंगे। तो जो जल शक्ति मंत्रालय है ये बना है किससे किससे मिलकर के मिला हुआ बना हुआ है, तो ये बना हुआ है जल संसाधन मंत्रालय प्लस नदी और गंगा नदी विकास मंत्रालय और पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय। याद रखिएगा कि तीन मंत्रालय को मर्ज करके जल शक्ति मंत्रालय को बनाया गया है। उनमें से तीन वो कौन कौन से, एक जल संसाधन मंत्रालय है, एक नदी और गंगा नदी विकास मंत्रालय है और पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय है। इन तीनों को मिला करके जल शक्ति मंत्रालय का निर्माण किया गया है, बनाया गया है, ठीक है। तीन तीन मंत्रालय को मर्ज कर दिया गया है। अब हम देखें तो इसी की जो इनिशिएटिव है, इसी की पहल है कौन सी, जल जीवन मिशन, जल शक्ति मंत्रालय की है कौन सी, जल जीवन मिशन। तो भाई जल जीवन मिशन के बारे में भी थोड़ा सा हम लोग जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है। जल जीवन मिशन, तो यदि इसके बारे में देखें कि जल जीवन मिशन के तहत ही जो है तो नल से जल स्कीम सरकार ने लॉन्च की थी, ठीक है। इसी के तहत नल से जल, अब नल से जल स्कीम के तहत क्या हुआ था कि हर घर पर पाइप्ड पेयजल पहुंचाने के सरकार ने वादा किया है। कैसे?
जैसे यह है कि जल जीवन मिशन के तहत नल से जल की बात जो की गई है, तो नल से जल स्कीम जो है तो इसके तहत क्या किया गया है सरकार के द्वारा, मतलब कि एक टारगेट सेट किया गया है कि हर घर हर घर तक, यानी कि हर घर पाइप्ड जो पेयजल है, पाइप्ड यानी कि वहाँ पास पानी की सुविधाएँ उपलब्ध की जाएंगी किसी भी तरीके से, ठीक है। वहाँ पास पानी की टंकी या कि कोई भी जो है तो पाइप के जरिए घर घर तक पानी पहुँचाया जाएगा। और ये जो टारगेट सेट किया है गवर्नमेंट के द्वारा, ये टू थाउजेंड फोर्टी ट्वेंटी फोर तक, 2024 तक हर घर को पाइप्ड पेयजल उपलब्ध कराने का सरकार का टारगेट है, ठीक है, नल से जल स्कीम के तहत। यदि देखें तो इस ये जो जल शक्ति मंत्रालय बनाया गया है, तो जल शक्ति मंत्रालय की और भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई हैं। इसके तहत जो है तो अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय जल विवाद जो है तो उनका भी समाधान यही मंत्रालय करेगा, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, इसमें कोई भी कन्फ्यूजन की बात नहीं है, ठीक है। अब हम चलते अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो नेक्स्ट टॉपिक अपना है, नेक्स्ट टॉपिक है कि हाल ही में गुजरात के जो प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड है, ठीक है, गुजरात का जो पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है यानी कि G P S P, G P C B, तो इसने क्या किया है, बहुत ही अच्छा या इनोवेटिव इसने स्कीम अपनी लॉन्च की है। इसने क्या किया कि जो एयर पॉल्यूशन होता है उस एयर पॉल्यूशन का जो एमिशन है उसको रोकने के लिए एक अच्छा सा market based emission trading scheme इसने लॉन्च किया है, ठीक है, यानी कि मार्केट बेस्ड ट्रेडिंग स्कीम। ये क्या है भाई, ठीक है, market based trading trading scheme जो लॉन्च की है एमिशन को रोकने के लिए। तो पहली बात तो इस प्रकार की जो एमिशन ट्रेडिंग स्कीम गुजरात प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने लॉन्च की, ये देश की ऐसी फर्स्ट प्रोग्राम इसने ऐसा लॉन्च किया गया है जो कि एक विशेषज्ञ टीम और डिफरेंट डिफरेंट बड़े बड़े इंस्टीट्यूट जैसे शिकागो यूनिवर्सिटी है, येल विश्वविद्यालय है, अन्य के सहायता लेकर के इसको डेवलप किया गया है, इस स्कीम को बनाया गया है इसका उसको। तो इसके बारे में थोड़ा सा हम देखें कि आखिर ये स्कीम कैसे वर्क कैसे करती है। तो कुछ नहीं, आप लोगों ने कार्बन ट्रेडिंग के बारे में सुना ही होगा, ठीक है। तो कार्बन ट्रेडिंग में एक जैसे कि एक लिमिट सेट कर दी जाती है, तो उसी लिमिट सेट करने के हिसाब से जैसे यहाँ पर देखा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे कि ये देखें जैसे दो कंपनी है, ठीक है, कंपनी ए मान लो आप इसको, इसको कंपनी बी मान लो, ठीक है। तो ये दो कंपनी है ए बी, तो ये एमिशन ट्रेडिंग स्कीम कुछ ऐसी है कि उत्सर्जन को किस तरह से कंट्रोल किया जाए, तो इसके लिए क्या है कि ए कंपनी और बी कंपनी, तो ये तो है, ठीक है। अब ये, ये है कि जैसे इसमें देखें कि इसके लिए जो एमिशन है उसको यानी कि उत्सर्जन है उसके लिए एक लिमिट सेट कर दी गई है, ठीक है, उसकी एक लिमिट सेट कर दी गई है कि दोनों ही कंपनियां, चाहे कंपनी ए हो या कंपनी बी, इस लिमिट से ज़्यादा उत्सर्जन नहीं कर सकती हैं, ठीक है। यानी कि सभी के लिए एक प्रकार से बराबर सा एमिशन की एक लिमिट सेट कर दी गई है, जो कि एक प्रकार से इसमें देखें कि इसमें से लिमिट तो दोनों के लिए बराबर है। अब ये डिपेंड करता है कि आप इन, आप इसके दायरे में ही रह कर करो, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो अब दायरे में ही रह कर करो तो ये बहुत ही कम कर सकता है या कम कर सकता है, ये ज़्यादा कर सकता है, इसकी आवश्यकता कुछ ज़्यादा हो सकती है, ऐसे भी तो चांसेस बनते हैं।
तो अब क्या है कि लिमिट से यदि ज़्यादा करना है तो क्या होगा कि लिमिट से इसकी ज़्यादा उस चीज़ की ज़रूरत ज़्यादा नहीं है, या कि ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मतलब कि हाईटेक है, या कि और भी कुछ कारण हो सकते हैं, तो ये जो है ज़्यादा एमिशन नहीं करता है, लेकिन लिमिट तो ज़्यादा है, ठीक है। हम इसको थोड़ा सा इस हिसाब से देखते हैं, जैसे कि कुछ जैसे कुल एमिशन की जो लिमिट सेट की गई है तो ये 15 के आसपास है, क्वांटिटी पे देखते हैं। तो इसने एमिशन किया सेवन, सेवन तक, ये सेवन परसेंट तक एमिशन किया, लेकिन इसके पास बच जाते हैं एट परसेंट तक एमिशन ये नहीं करता है एट परसेंट। तो अब ये क्या करे भाई, तब ये तो ज़्यादा उत्सर्जन नहीं कर रहा है, लेकिन ये क्या है, इसके साथ प्रॉब्लम क्या है कि ये जो है तो इसके लिए भी फिफ्टीन ही सेट है लिमिट, लेकिन ये तो फिफ्टीन को क्रॉस करना चाह रहा है, ठीक है। फिफ्टीन की क्रॉस करके ये चाहता है कि हम ट्वेंटी थ्री तक करें एमिशन, ठीक है। तो ट्वेंटी थ्री तक एमिशन करना चाहेगा, ट्वेंटी थ्री पर इसमें देखें तो ये क्या करेगा, इससे परचेस करेगा, इस एमिशन के क्रेडिट लेगा, ठीक है, खरीदेगा इसको। तो इस एमिशन को यानी कि इसका जो आठ परसेंट नहीं किया है एमिशन, तो ये इसको दे देगा, तो ये इसके एवज में इसे कुछ पैसा दे देगा। तो इससे क्या होगा कि इसका भी कुछ हित हो जाएगा और ये भी एक्स्ट्रा एमिशन इधर साइड से कर सकता है, या एक तरह से बैलेंसिंग अप्रोच हो जाएगा और इसके भी डेवलपमेंट में कुछ हेल्प मिल जाएगा। कंपनी ए के विकास में भी कुछ ये आप अन्य डेवलपमेंट कर सकता है, इंफ्रास्ट्रक्चर और अन्य भी चीज़ें डेवलप कर सकता है, और ये भी अपनी एमिशन को मतलब कि अपनी ज़रूरत आवश्यकता को पूर्ति कर सकता है। तो मेन मतलब कि यही है कि एक प्रकार से कार्बन ट्रेडिंग जैसे ये सिस्टम करता है, है ना। और इससे ये भी है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो एमिशन होता है उसको एक लिमिट डिसाइड करने से जो है तो ज़्यादा मतलब कि उत्सर्जन भी नहीं होगा, ठीक है। तो ये एक प्रकार से इसके लिए एडवांटेज वाली ही चीज़ है, ठीक है। अपना नेक्स्ट टॉपिक है H D B T, H T B T cotton से रिलेटेड है, ठीक है। H T B T cotton ये हाल ही में काफ़ी ज़्यादा चर्चित रहा है। चर्चित इसलिए भी रहा है कि जो है हालांकि गवर्नमेंट की तरफ से इसको एक तरह से उगाना ये परमिटेड नहीं है, यानी कि इलीगल काम है, लेकिन किसानों ने, अकोला के किसानों ने क्या किया कि महाराष्ट्र में अकोला, तो यहाँ के किसानों ने क्या किया कि इसे ज़्यादातर उगा, मतलब कि ज़्यादातर इसकी मतलब खेती की गई, इसे ज़्यादा उगाया गया है, जबकि गवर्नमेंट का इसमें मतलब सरकार ने इसके लिए परमिशन नहीं दी है फिर भी, इसलिए H T B T cotton काफ़ी ज़्यादा चर्चित रहा है। तो इसके बारे में यदि हम देखें H T B T cotton के बारे में थोड़ा सा हम इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। तो ये जो है तो ये हर्बिसाइड टॉलरेंट वैरायटी है, ठीक है, हर्बिसाइड टॉलरेंट वैरायटी है, ये आप लोग याद रखिएगा, हर्बिसाइड टॉलरेंट वैरायटी है ये बीटी कॉटन की, ठीक है। एच टी बी टी अलग से नहीं है, उसी जो बीटी कॉटन आपने सुना ही होगा, तो बीटी कॉटन की हर्बिसाइड टॉलरेंट वैरायटी है, ठीक है, जो कि ग्लाइफोसेट के नाम से भी जाना जाता है। तो इसमें से देखते हैं कि जो ग्लाइफोसेट इसमें कैसे ये जो है तो इसमें एक्स्ट्रा क्या होता है कि इसमें ग्लाइफोसेट जो होता है वो डाल करके इसमें जो वीड है, ठीक है, तो ग्लाइफोसेट डाल दे डाल दिया जाता है तो वीड जो है तो वो मर जाते हैं, और जब वीड खत्म हो जाते हैं तो उससे क्या हो जाता है कि इसकी जो प्रोडक्टिविटी होती है ना, तो प्रोडक्टिविटी और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, और प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है, इसीलिए किसान इसे ज़्यादा पसंद भी करते हैं। साथ ही साथ ये कॉस्ट इफेक्टिव भी होता है, यानी कि ज़्यादा इसकी लागत भी नहीं आती है और ज़्यादा अच्छी खासी इसमें खेती भी हो जाती है, तो इसीलिए किसान इसे ज़्यादा पसंद भी करते हैं। अब यदि हम इसमें थोड़ा सा देखें कि ये जो H D B T cotton है, ठीक है, तो इसे तो मतलब कि यदि देखें तो स्पेशली क्या होता है ना कि कोई भी जैसे फसल वगैरह है इस टाइप की जेनेटिक से रिलेटेड, तो इसके लिए क्या होता है कि कुछ परमिशन होती है, बिना परमिशन के इनको अप्रेजल नहीं होती है, ठीक है, अनुमति नहीं होती है। तो इसमें क्या होता है कि सबसे पहले तो जी ई ए सी, जी ई ए सी आपने सुना होगा, यानी कि जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी है ये, तो इसकी अनुमति जरूरी है। ये मूल्यांकन करती है कि कौन सा अच्छा है, कौन सा इसका लाभदायक, मतलब इसके परिणाम निकल सकते हैं नहीं। तो इसने क्या है कि जी ई ए सी की जो परमिशन है तो G H D B T cotton के लिए नहीं है उगाने के लिए किसानों को, ठीक है, यानी कि ये एक प्रकार से इलीगल है, याद रखिएगा। तो इसके लिए कुछ ना कुछ दंड भी हो सकता है, पेनाल्टी भी हो सकती है, है ना। तो इसके पेनाल्टी के तौर पर देख सकते हैं कि यदि इलीगल काम किया जाता है, यानी कि बिना परमिशन के कोई भी जो फसल वगैरह कुछ भी उगाया जाता है, ठीक है, जैसे कि एच डी पैटर्न इस टाइप की जो न्यू जेनेटिक जो भी फसलें की जाती है, तो इसके लिए क्या होगी जी ई एस सी की तो परमिशन नहीं है, तो ये इलीगल काम के लिए दंड जो है तो पाँच वर्ष की जेल भी हो सकती है और एक लाख का पेनाल्टी भी हो सकती है, ठीक है। तो ये तो इसके लिए पेनाल्टी के तौर पर हम देख सकते हैं, ये सेकंड एस्पेक्ट है। लेकिन यदि इसमें देखें कि जो H D B T cotton है तो इसकी परमिशन नहीं थी, बी टी कॉटन की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, याद रखिएगा H D B T, H D B T cotton, ठीक है, H D B T cotton. तो इसकी जो पर्या जो अनुमति है तो न तो ये अपना जी एस सी ने दिया था और न ही ये पर्यावरण संरक्षण एक्ट के तहत भी यदि इस तरह की यदि कोई भी बिना अप्रूव्ड के जी एम फसलों का यानी कि जी एम बीज का प्रयोग किया जाता है तो वो भी एक प्रकार से इलीगल ही है, ठीक है। तो यानी कि बिना परमिशन के उन्हें बेचना भी या स्टोर करना इस टाइप की जो भी मतलब कि बिना पर्यावरण संरक्षण एक्ट के तहत भी एक प्रकार से इलीगल काम है और जी एस सी तो अप्रूवल अप्रूवल है ही नहीं, इसलिए भी इसको कहा जाता है। अब थोड़ा सा यदि हम देखें तो H D B T cotton तो है ही, लेकिन बीटी कॉटन के बारे में याद रखिएगा कि थोड़ा सा इसमें डिफरेंट रखिएगा कि जो बीटी कॉटन है तो बीटी कॉटन के लिए परमिशन थी या परमिशन है। 2002 में भारत में बीटी कॉटन आया था, ठीक है, 2002 में बीटी कॉटन भारत में लॉन्च हुआ था और भारत इस प्रकार का थर्ड कॉटन उत्पादक देश बन गया था इसके आने से, यानी कि इसकी प्रोडक्टिविटी के बारे में आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कितनी ज़्यादा मतलब कि भारत की उत्पादकता कॉटन को उसमें बढ़ी थी, ठीक है। इसके आने से अब क्या हुआ कि इसमें कुछ बीटी कॉटन में भी कुछ कमियाँ देखने को मिलती हैं, ठीक है, समस्याएं शुरू में तो नहीं देखने को मिली थी लेकिन अब कुछ जो है प्रॉब्लम इसमें देखने को मिलती हैं। तो इसमें से देखा गया कि जैसे कि इसमें हम खासियत देखते हैं कि जब बीटी कॉटन आया था तो हम थर्ड बड़े कॉटन प्रोड्यूसर बन गए थे, साथ ही साथ सेवन्थ एक्सपोर्टर भी बन गए थे, ठीक है, उत्पादक के साथ साथ सातवें भारत बड़ा कॉटन का उत्पादक बन गया था। तो इसमें यदि हम देखें तो एच टी बी टी के बारे में देखें, ये तो बीटी कॉटन की बात करते हैं हम, हमने कर लिया कि 2002 में इसको जो है तो भारत में लाया गया था। लेकिन जो एच टी बी टी कॉटन है यानी कि ये यानी कि एच टी बी टी मतलब कि hybrid, hybrid B T cotton नहीं, ये आपका यहाँ पास हाइब्रिड को इंडिकेट करता है। जो हाइब्रिड बीटी कॉटन है इसकी मांग भी ज़्यादा मतलब कि बढ़ने लगी थी, इसमें कुछ कमियों की वजह से बीटी कॉटन में कुछ समस्याएं थी। तो हम और भी आगे वही बात होती है कि तकनीक जो है हरदम एक नित्य नए आयाम कुछ नए ही डायमेंशन इसमें जुड़ते चले जाते हैं। तो जो जिससे क्या होता है कि नए वाले में जो पुरानी कमियां हैं तो उसको निष्पादित करके नई नई उसमें जो है तो और भी ज़्यादा अच्छी चीज़ें होती हैं। तो बीटी कॉटन की जो समस्या है उसके निवारण के तौर पर एच टी बी टी को एक विकल्प के तौर पर लाया गया, ठीक है।
तो जो एच टी बी टी लाई गई तो इसमें कुछ स्पेशलिटीज़ लाई गई थी कि जो हाइब्रिड बीटी कॉटन थी इसकी मांग इसीलिए बढ़ने लगी थी क्योंकि जो बीटी कॉटन की समस्याएं थी उसको ये पूरी तरह से निवारण इसमें देखने को मिल गया था। लेकिन जी एस सी और पर्यावरण एक्ट के तहत इसे एक तरह से मंजूरी नहीं थी, इसीलिए इसको जो है तो अप्रूव नहीं मिला था, इसलिए इसे मतलब कि इसकी अनुमति नहीं थी। लेकिन नॉर्मल जैसे बात करते हैं कि जो बीटी कॉटन होते हैं तो उसके बारे में थोड़ा सा हम बेसिक इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं कि जो बीटी कॉटन नॉर्मल होता है तो उसमें जो है तो जो मिट्टी का जो बैसिलस जो थुरिंजियंसिस बैक्टीरियम है ना वो इसमें होता है, ठीक है। मिट्टी का जो बैसिलस थुरिंजियम बैक्टीरियम होता है तो वो इसमें बीटी कॉटन में डाला जाता है। अब इसमें भी थोड़ा देखें कि हम एच टी बी टी के बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा। तो जो पहली बात तो हम ये थुरेजियम की बात करते हैं, जो बैसिलस थुरेजियम, आप लोग यहाँ देखिएगा बैसिलस थुरेंजियम के देखें हम, ठीक है। तो जो बैसिलस थुरेंजियम है तो उसमें भी दो जीन इसमें जो है तो निकाले जाते हैं, ठीक है। इससे दो जीन जो है तो निकाले गए थे बैसिलस थुरेंजियम से। वो दो जीन कौन कौन से थे, तो दो जीन थे, एक था आपका क्राई वन ए सी, ठीक है, क्राई वन ए सी एक जीन था और दूसरा था क्राई टू ए बी, ठीक है। Cry one A C and cry two A B, ये बैसिलस बैक्टीरियम थुरेंजियंस जो था इसमें दो जीन ये थे, इसी इन्हीं दो जीन्स को निकाल करके ये बीटी कॉटन में लाया गया था। लेकिन इन दोनों को ही कॉटन के जीनोम में क्या कर दिया गया था, डाला गया था, तो बीटी कॉटन बन गया था, ठीक है। याद रखिएगा कैसे ये बना था, जो बीटी कॉटन के लिए क्या किया गया था, जो मिट्टी का जो बैसिलस थुरेजियम बैक्टीरियम है उसमें से दो उसके निकले थे, ये क्या, इसके दो gene cry one A C and cry two A B, ये दो जीन इसके निकाले गए। इन दोनों जीन को डाला गया, इन दोनों को ही कॉटन के जीनोम में डाल दिया गया, कॉटन का जो सीड्स था उसमें डाला गया बैसिलस थुरिंजिएंसिस की इन दोनों जीन को, जीनोम को, तो कॉटन के जीनोम में जब डाला गया तो ये बीटी कॉटन बन गया, ठीक है। अब इस पे से देखें, इसमें से हम थोड़ा सा देखें कि ये जो बैसिलस थुरिंजिएंसिस का जो ये क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी ये जो दोनों डाले गए थे उस पर, तो बीटी मतलब कि नॉर्मल कॉटन के उसमें जीनोम में इसको डाला गया था तो बीटी कॉटन आपको बना था, ठीक है, बीटी कॉटन बना था। ये जो बैसिलस थुरिंजिएंसिस जो जीनोम है ना, इसे कुछ नहीं, ये सिर्फ क्या इसमें क्या गया था कि इससे क्या हो गया, जो टॉक्सिक प्रोटीन है ना ये, तो इसमें ये टॉक्सिक प्रोटीन से क्या हो गया, अब जो बाल वगैरह समस्या जो होती थी, कीड़े वगैरह होती थी, तो वो समस्याएं इसकी निवारित हो गई थी बीटी कॉटन से, नॉर्मल सीड से, ठीक है। इन जीनोम को जब इसमें लाया गया था। अब क्या हुआ कि H T B T cotton जो है ना, तो इसका जो इसे जो है तो H T B T cotton को बीटी कॉटन थ्री भी बोला जाता है, याद रखिएगा कि H T B T cotton को बीटी कॉटन थ्री भी बोला जाता है। तो इसमें जो है तो स्पेशली इसमें एक ये तो दो ठीक ही है कि cry one A, cry one A C and cry one A B, cry two A B, ये तो दो है ही, एक थर्ड न्यू जीन भी इसमें देखा गया है, ठीक है। H T B T cotton में एक थर्ड न्यू जीन, वो थर्ड न्यू जीन कौन सा है, C P four E P S P S, ठीक है, E P S P S, ये भी इसमें इंक्लूड कर दिया गया है, ठीक है।